एनटीपीसी के प्लांट के लिए सोलापुर के किसानों से जब जमीन ली गई थी तो उन्हें रोजगार और बेहतर जिंदगी का वादा किया गया था, लेकिन अब इसी प्लांट ने किसानों की जिंदगी बदहाल कर दी है। इस कारखाने से निकलने वाले केमिकल और गंदगी ने किसानों की खेती चौपट कर दी।
महाराष्ट्र के सोलापुर में एनटीपीसी का प्लांट किसानों के लिए आफत का दूसरा नाम बन गया है। कंपनी से निकलने वाला केमिकल और गंदा पानी धड़ल्ले से आसपास के खेतों में डाला जा रहा है।
फरक कळतंय. हे पाणी इकडलं
किसान कई बार कंपनी से इसके लिए मिन्नतें भी कर चुके हैं, लेकिन कंपनी के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही।
एक खेत में एक एनटीपीसी में जो धूल निकलता है, ये बॉयलर में का धूल, ये वाइट टाइप का एक सफ़ेद टाइप का धूल निकलता है। ये धूल हमारे जो खेती में गन्ना है, को, कोई भी पीक है, कोई कुछ भी है, उस पर आके गिरता है, उसका और पूरा वाट खुंदता है।
सबको बोल दिए तो भी कोई भी हमारे को कोई पुढारी भी है, पुढारी को बोले तो भी वो भी उधर ही जाएगा। वो हम भी रिक्वेस्ट कंपनी को करे तो भी हमारे को भी देखने के लिए नहीं है, देखने के लिए नहीं आ रहा है। वो पुढारी को बोले तो हाँ आज करेंगे कल करेंगे।
दिलचस्प ये है कि एनटीपीसी के इस प्लांट के लिए किसानों से ही जमीन ली गई थी। किसानों से रोजगार और बेहतरी का वादा किया गया था, लेकिन कंपनी ने ऐसी दहशत फैलाई है कि किसानों के लिए बची कुची जमीन पर खेती करना दुश्वार हो गया है।
हमारा दो एकड़ चार एकड़ इतना ही खेती है, इसके अलावा हमारा दूसरा कुछ खेती नहीं है, हमारा दूसरा कोई बिजनेस नहीं है। इसके अलावा हम इसके ऊपर ही हमारा उपजीविका चलता है। ये अगर हमारा यही अगर खेती हमारा नुकसान में जाता है तो हम आगे करेंगे क्या?
फसल बर्बादी की तस्वीरें तो चौतरफा पसरी हुई हैं, लेकिन मामला यहीं तक सीमित नहीं है। प्रदूषण की चपेट में आकर कई मवेशियों की मौत हो चुकी है। आलम यह है कि कई किसानों ने खेती करना ही छोड़ दिया है।
फरक कळतंय.
हमारा जानवर का और हमारा खेती का क्या इलाज होगा, इसका जवाबदार कौन रहेगा? और ये तुरंत तुरंत इसको कुछ तो इलाज करना चाहिए।
कंपनी की मनमानी से इलाके के किसान बुरी तरह परेशान हैं, लेकिन इस सरकारी कंपनी के खिलाफ सरकार कोई भी कार्रवाई करने के बजाय किसानों को झूठा दिलासा देती रहती है।